साथियों, जब कोरोना का संकट शुरू हुआ था, तो मैंने आपदा को आउसर में बदलने की बात कही थी, आज देश ने इस आपदा को आउसर में बदल कर दिखा दिया है। कुछ दिनों पहले GDP के जो आंकड़े आये हैं, वो दिखा रहे हैं कि भारत ने कोरोना काल में जो नित्या बनाई, जो निर्णाय लिए, वो कितने महत्वपूंग थे। पिछले साल इतने ग्लोबल डिस्रप्शन के बावजूद भारत ने 670 बिलियन डॉलर यानी 50 लाग करोड रुपिय का टोटल एक्सपोर्ट किया। हर चुलोती से पार पाते हुए भारत ने 418 बिलियन डॉलर यानी 31 लाग करोड रुपिय के मर्चंडाइज एक्सपोर्ट का नया रिकोर्ड बनाया। आज देश के ग्रोथ इंजिन से जुड़ा हर सेक्टर पूरी शमता से चल पड़ा है। सर्विस सेक्टर भी टेजी से ग्रोथ की तरफ बढ़ रहा है। PLI स्किन्प का असर मैनुफेक्टरिंग सेक्टर पर दिखने लगा है। मोबाइल फोन सहीद पूरे इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्टरिंग सेक्टर में कई गुना वृद्धी हुई है। टॉइट का इंपोर्ट तीन साल में जितना घटा है करीब करीब उतना ही एक्टपर्ड बढ़ा है। इन सभी का लाफ सीदे सीदे देश के उन कोस्टल एरिया को भी हो रहा है जो भारतिय सामान को एक्टपर्ड के लिए अपने समसादन मौहिया कराते हैं जहां मैंगलूर जैसे बड़े पौर्ट है। झाल भी है।